अस्सलाम वालेकुम। तो आज इस Deep learning की सीरीज़ में हम देखने वाले हैं Recurrent Neural Network का practical implementation. Recurrent neural network practically कैसे हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं और किस टाइप के डेटा के लिए Recurrent Neural Network use होता है। अगर हम उसके डेटा की बात करें तो वो कौन से टाइप के लिए यूज़ होता है, तो वो सीक्वेंशियल डेटा के लिए यूज़ होता है। जो हमारे पास NLP रिलेटेड डेटा होता है उसके लिए हम Recurrent Neural Network यूज़ करते हैं। तो पहले हम अपनी न्यू नोटबुक क्रिएट करते हैं और फिर हम कोडिंग से स्टार्ट करते हैं। हमारे पास कोई बिल्ट इन डेटा सेट तो नहीं है Recurrent Neural Network के लिए, तो हम उसे एक built in data set fashion MNIST जिस पर हम अभी तक काम कर रहे हैं उसी पर ही यूज़ करेंगे। पहले हम इंपोर्ट करते हैं लाइब्रेरीज को, TensorFlow as TF from TensorFlow dot keras dot datasets import fashion MNIST। ये हमारे पास लाइब्रेरीज इंपोर्ट होंगी, कनेक्ट होगा फंक्शन। तब तक हम X train X test variables बना लेते हैं। X train, Y train, X test and Y test. यहाँ पे हमें ब्रैकेट्स लगानी पड़ेंगी। उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे वो कमांड रन हो चुकी है हमारी, fashion fashion underscore MNIST dot load data. इसके थ्रू हमारे वेरिएबल्स में डेटा लोड हो जाएगा। यहाँ पे हम उसकी डेटा की शेप चेक करेंगे तो वो वही सेम ही होगी हमारे पास। फिर हम क्या करेंगे, नॉर्मलाइज करेंगे डेटा को। एक्स अंडरस्कोर ट्रेन हमें लगाना है, इसकी वजह से हमारे पास एरर आ चुका है। X underscore train is equals to X underscore train divided by two fifty five. यहाँ पे हम ऐसे भी कर सकते हैं, X underscore train comma X underscore test, और यहाँ पे भी कॉमा लगा के इसको ही हम कॉपी करते हैं और इसको यहाँ पे पेस्ट करके यहाँ पे टेस्ट कर देते हैं, तो ये नॉर्मलाइज एक लाइन ऑफ कोड में ही हो जाएगा। उसके बाद हम क्या करते हैं, रीशेप करते हैं। Train is equals to X train dot reshape reshape minus one comma twenty eight comma twenty eight. यही हम टेस्ट के लिए भी लगा देते हैं सेम।
ये यहाँ पे लग चुका है। अब हम क्या करते हैं, मॉडल क्रिएट करते हैं। मॉडल इज इक्वल्स टू क्या हम करते हैं, T F dot Keras dot T F dot Keras dot models dot sequential. ये क्या होती है, इनिशियलाइजेशन होती है, आप सबको पता है। फिर हम क्या करते हैं, इनिशियलाइजेशन हो गई तो लिस्ट में अब चीज़ें ऐड करनी है। केरास, जैसे हम घर का सामान लेने के लिए एक लिस्ट बनाते हैं, अम्मा हमारे अब्बा को लिस्ट बना कर देती है कि ये सौदे में चीज़ें आएंगी, तो वही चीज़ें हमें यहाँ पर डिस्क्राइब करनी है एक लिस्ट के अंदर कि ये ये लेयर्स होनी चाहिए। तो फर्स्ट लेयर जो है हमारी वो होगी एल एस टी एम। अगर हम RNN पे काम कर रहे हैं तो हमारे लिए ये बेस्ट टेक्निक होती है कि हम L S T M layer use करें। अब एल एस टी एम में और दूसरों में, या हम RNN में और दूसरों में फ़र्क क्या है। RNN क्या करता है, हमने थ्योरी लेक्चर्स में भी देखा था, वो अपनी हिडन लेयर्स में, फॉर एन इंस्टेंस ये उसकी इनपुट लेयर है, ये उसकी आउटपुट लेयर है, ये उसकी हिडन लेयर्स है। इन हिडन लेयर्स के अंदर वो खुद को इटरेट करता रहेगा और वेट्स को एडजस्ट करता रहेगा। वेट्स हमने जो डिस्कस किए थे लेक्चर्स में, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि वेट से क्या मुराद है, मैंने क्या कहा था, वेट से क्या मुराद है। तो यहाँ पे यूनिट्स जो हैं हम 64 रख लेते हैं, एक्टिवेशन जो है हम रख लेते हैं रेलो, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं, model dot add T F dot Keras dot layers dot batch normalization. Batch normalization भी हम यूज़ करते हैं नॉर्मलाइज करने के लिए बैच को, क्योंकि कभी-कभी हमारे पास इसकी वजह से कुछ बग्स आ जाते हैं। उसके बाद हम अपनी आउटपुट लेयर यूज़ करते हैं T F dot Keras dot layers, यहाँ पे हमने लेटर्स लिख दिया था। Layers dot dense, dense layer हम क्रिएट करते हैं जिसमें हम 10 यहाँ पे यूनिट्स डिफाइन करते हैं, मतलब 10 न्यूरॉन्स होने चाहिए, और एक्टिवेशन फंक्शन कौन सा होना चाहिए, सॉफ्ट मैक्स। रन हो चुका है, वाओ। मॉडल डॉट कंपाइल, उसके अंदर optimizer is equals to Adam हम यूज़ करेंगे। उसके अलावा हमारे पास दूसरा कौन सा होता है, loss. Loss is equals to sparse underscore categorical underscore cross entropy, ये हमारे पास आ चुका है। उसके बाद हम मैट्रिसेस चूज करते हैं, matrices is equals to accuracy. ये हमारे पास कंपाइल हो गया, नहीं एरर आ गया। एरर कहाँ पर है, इनवैलिड सिंटैक्स, सॉरी यहाँ पे मैंने इक्वल टू नहीं दिया था। तो ये कोडिंग में बेसिक बेसिक प्रॉब्लम्स होती रहती हैं। Model dot fit x underscore train comma y underscore train, comma epochs, तो इपॉक्सेस इसके हम वन ही लगा देते हैं। उसके बाद मॉडल डॉट इवेल्युएट, इवेल्युएट क्या करें, x underscore test comma y underscore test. तो ये जैसे ही इस पर रन हो जाएगा फिर हम इसकी इवैल्यूएशन करते हैं। Most of the time preferable यही होता है कि इसको हम सीक्वेंस टू सीक्वेंस डेटा दें, टेक्सचुअल डेटा दें, वॉइस रिलेटेड, स्पीच रिकग्निशन, इस टाइप का डेटा पे RNN हमारा बेस्ट काम करता है। एज़ कंपेयर टू इमेजेस के डेटा पे ये इतना अच्छा काम नहीं करता। नेक्स्ट वीडियो में हम एल एस टी एम पे जब काम करेंगे तो हम अपना एक डेटा सेट डाउनलोड करेंगे और सेंटिमेंट से रिलेटेड डेटा सेट होगा वो, और उस पर हम इम्प्लीमेंटेशन करके देखेंगे। इस पे भी इसने अच्छी एक्यूरेसी दी है, कम लॉस दिया है बहुत, 82% एक्यूरेसी एक ही इपॉक पे। पर वैसे प्रेफरेबल यही होता है कि हम दूसरे नेटवर्क्स यूज़ करें एज़ कंपेयर टू दिस। अब इससे रिलेटेड आपकी असाइनमेंट ये है, आप कोई भी एक सेंटिमेंट से रिलेटेड डेटा सेट उठा लें केगल से या किसी भी साइट से, और फिर उस पर RNN लगाकर मुझे सेंड करें। और आपकी दूसरी असाइनमेंट ये है सी यू डी एन एन, इसमें एक वेरिएबल होता है, उसका काम क्या है और अगर हम ना लगाएं तो उससे क्या नुकसानात हो सकता है, उसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होती है। ये सारी आपकी असाइनमेंट्स हैं, ये सारी आपको मुझे भेजनी है। So that is it for today guys, हम मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।